नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, हर व्यक्ति की सुख समृद्धि काफी हद तक ऐसी स्त्री पर निर्भर करती है जो घर के सारे काम करे और सभी का ख्याल रखे। लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जो महिलाओं को नहीं करने चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से घर में माँ लक्ष्मी कभी नहीं आती है। प्राचीन काल से ही घर की बहू बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना गया है। ऐसी मान्यता है कि अगर कोई स्त्री किसी भी घर को चाहे स्वर्ग बना सकती है और किसी भी घर को चाहे नरक बना सकती है। हमारे शास्त्रों में बहू बेटियों की कुछ आदतों के बारे में बताया है जिनकी वजह से घर में दरिद्रता आती है, तो वही कुछ आदतें ऐसी भी होती है जो घर में सुख समृद्धि लाती है। तो आइए जानते हैं महिलाओं को कौन से आठ काम नहीं करने चाहिए। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके। पहली बात है झाड़ू को पैर। जिस घर की महिलाएं झाड़ू को पैर से लगाती है या पैर से ठोकर मारती है, वहाँ कभी भी लक्ष्मी का वास नहीं होता। ऐसे घर में हर वक्त दरिद्रता छाई रहती है। माना जाता है कि झाड़ू में देवी लक्ष्मी का वास होता है। दूसरी बात है चूल्हे पर जूठे बर्तन। अगर आपके घर की महिलाओं की आदत है कि वो तवा और कढ़ाई जैसे जूठे बर्तन गैस पर रखकर सो जाती है, तो ऐसे घर में भी लक्ष्मी कभी नहीं आती। ये गरीबी और दुख का कारण बनता है, इसलिए रात को चूल्हे पर जूठे बर्तन ना रखें। तीसरी बात है ठोकर से दरवाज़ा। जिस घर की महिलाएं पैर की ठोकर से दरवाज़ा खोलती है या बंद करती है, वहां से भी धन की देवी माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है। इसलिए अगर आपके घर में ऐसा होता है तो तुरंत रोकें। चौथी बात है दहलीज पर बैठकर भोजन। अगर आपके घर की कोई महिला घर की दहलीज पर बैठकर भोजन करती है तो उस घर की बर्बादी का कारण बनता है। हिंदू शास्त्र में इसे बेहद ही अशुभ माना गया है। पांचवी बात है रसोई में जूठे बर्तन। घर की महिलाएं अगर रात में रसोई घर में जूठे बर्तन रखकर सोती है तो यह गरीबी को दावत देने जैसा है। ऐसा न होने दे। घर में सुख शांति के लिए हफ्ते में एक बार समुद्री नमक से पोछा लगवाए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। छठी बात है शाम को झाड़ू। जिस घर की महिलाएं प्रातःकाल की बजाय रात या शाम को झाड़ू लगाती है, उस घर में दरिद्रता आती है, इसीलिए इस आदत को छोड़ दे। सातवीं बात है देर तक सोना। अगर किसी घर की महिलाओं को देर तक सोने की आदत हो तो वह घर और परिवार के लिए अशुभ हो सकता है। देर तक सोने वाली स्त्रियां अपने पति और उसके परिवार और ससुराल वालों के लोगों की असफलता का कारण बनती है। आठवीं बात है सुबह आंगन साफ ना करना। जो महिलाएं सुबह जल्दी उठकर अपना आंगन साफ नहीं करती, ऐसे घर में देवी लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। घर की महिलाओं को सुबह उठने के बाद आंगन में पानी छिड़कना चाहिए और साफ करना चाहिए। उसके बाद रंगोली बनाकर देवी लक्ष्मी का स्वागत करना चाहिए। ऐसे घर में माता लक्ष्मी तुरंत प्रवेश करती है। तो दोस्तों, ये थे वो आठ काम जो महिलाओं को नहीं करने चाहिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।